मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सेगमेंट, जी हाँ, शकुन अपशकुन, यानी कि शुभ और अशुभ। इस सेगमेंट में हम आपको बताते हैं जीवन में क्या चीज़ें, कुछ ऐसे संकेत हैं जो हमारे लिए शुभ हैं या अशुभ हैं, क्या चीज़ें हैं जो शास्त्र से जुड़ी हुई हैं शकुन और अपशकुन के साथ में, और इसका वैज्ञानिक तौर पर या इसका मनोवैज्ञानिक तौर पर क्या प्रभाव है हमारे जीवन पर। आइए आज बात करेंगे ऐसे ही खास टॉपिक पर, वो है उबासी, यॉनिंग, या जमाई लेना, लेते हैं ना लोग उबासी जी। तो आज हम बात करेंगे, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पूजा करते समय अगर उबासी आए तो ये शुभ है या अशुभ। पूजा करते समय उबासी का आना शुभ है या अशुभ। जी हाँ, उबासी तो आदमी तब लेता है ना जब वो नींद में होता है या उसको नींद आने वाली होती है या सुबह उठकर लेता है। आखिर लेता क्यों उबासी? देखिए, शास्त्रों में माना गया है कि सच्ची श्रद्धा और सच्चे मन से की गई पूजा हमेशा फलदायी होती है। इस तरह से पूजा पाठ करने वालों के घर में हमेशा सुख शांति बनी रहती है, जो पूरा मन लगा के पूजा करते हैं। लेकिन कई बार आपने देखा होगा कि कुछ लोगों को पूजा के दौरान में नींद आती है या उबासी आती है या झपकी आ जाती है और हम इसे नज़रअंदाज कर देते हैं। लेकिन ये एक तरीके का संकेत है जो प्रकृति हमें दे रही होती है। उबासी एक बड़ी सामान्य परिक्रिया है, परिक्रिया है अगर हम वैज्ञानिक दृष्टिकोण से बात करें, जिसे सामान्य तौर पर नींद या आलस्य के साथ में जोड़ा जाता है। मनोविज्ञान भी यही कहता है। मनोविज्ञान कहता है कि उबासी का सबसे विलक्षण पहलू है उसकी संक्रमणकारी योग्यता। आप किसी व्यक्ति को उबासी लेते हुए देखेंगे ना, आपको भी उबासी आ जाएगी, आप भी यौन करने लगेंगे। उबासी इस कदर संक्रामक है कि मात्र इसे, इसके बारे में पढ़ने या सोचने से ही ये चारों ओर फैल जाती है। हो सकता है आप भी अभी उबासी ले रहे हो। वैज्ञानिक ऐसा मानते हैं कि उबासी से क्रियाओं की प्रक्रिया आरंभ होती है। आप देखेगा उबासी लेने के बाद में आदमी ज़्यादा फील करते हैं, लेकिन पूजा के समय नींद आ जाए या उबासी आ जाए तो इसे शुभ या अशुभ की श्रेणी में रखा जाता है। आइए जानते हैं विज्ञान, मनोविज्ञान और शकुन शास्त्र इसके बारे में क्या कहते हैं। देखिए, विज्ञान की तो एक बहुत सिंपल सी परिभाषा है कि अगर हमारी बॉडी में ऑक्सीजन की कमी है तो उसकी वजह से शरीर ज़्यादा ऑक्सीजन लेने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से हम मुंह पूरा फाड़ लेते हैं और उबासी देते हैं। मनोविज्ञान क्या कहता है? मनोविज्ञान के अलग-अलग इसमें स्टैंड्स हैं। मनोविज्ञान के अनुसार तनाव बढ़ने से ऑक्सीजन ब्रेन तक नहीं पहुंच पाती, यानी कि दिमाग तक नहीं पहुंच पाती, जिसके कारण से उबासी आती है।
बोरियत यानी कि किसी भी का बोर हो जाना, बोरियत उबासी का सबसे बड़ा कारण है। जब आप बोर होते हैं तो ज़्यादा उबासी आती है, ज़्यादा जमाई आती है। मनोविज्ञान के अनुसार अगर व्यक्ति के मन में दो विचार अलग-अलग चल रहे हैं तो उसका ध्यान पूजा में ना होकर कहीं और भी हो सकता है। मनोविज्ञान के अनुसार अगर व्यक्ति आध्यात्मिक क्रिया करते समय उबासी आने लगे उसे, तो इसका अर्थ है उसमें अवसाद के लक्षण पनप रहे हैं। अब आपको बताते हैं कि पूजा के समय उबासी आने के शकुन अपशकुन क्या संकेत देता है। देखिए, पूजा पाठ के दौरान उबासी आने का मतलब है आपके इर्द गिर्द कोई नकारात्मक शक्ति विद्यमान है, किसी ने कोई क्रिया की हुई है, कहीं का ऑरा बहुत नेगेटिव है और नेगेटिव ऊर्जा है आपके पास में। मंत्र जाप के समय उबासी आने का अर्थ है आप पर किसी विरोधी ने तंत्र शास्त्र का प्रयोग किया हुआ है, इसकी संभावना बनी रहती है। पूजा पाठ के दौरान अधिक उबासी आने का अर्थ है कि आपके इष्ट का चुनाव गलत है। आप जिसकी पूजा कर रहे हैं ना, या तो उसमें गड़बड़ी है, या आपकी पूजा पद्धति में गड़बड़ी है, या आप कोई गलत डायरेक्शन इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई गलत आप आसन का प्रयोग कर रहे हैं, गलत माला का प्रयोग कर रहे हैं। पूजा पाठ के दौरान अधिक उबासी आने का अर्थ है आपको भविष्य में असफलताओं का सामना करना पड़ेगा। पूजा पाठ के पाठ के दौरान अधिक उबासी आने का अर्थ है कि आने वाले भविष्य में आर्थिक तंगी का शिकार हो सकते हैं। पूजा में उबासी आने का अर्थ यह भी है कि आने वाले समय में आपके स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है। इसके अलावा अगर कोई व्यक्ति किसी परेशानी में आकर भगवान की उपासना करता है तो उसे भी नींद आने लगती है, उबासी आने लगती है। शास्त्रों के अनुसार अगर पूजा करते समय उबासी आती रहे तो ऐसी पूजा स्वीकार नहीं होती है, ऐसी पूजा का फल शुभ भी नहीं मिलता। अगर पूजा पाठ करते समय उबासी आने लगे तो समझना चाहिए कि कोई ईश्वरीय शक्ति आपको कुछ संकेत दे रही है, हो सकता है आपको पूजा करने से रोक रही हो। देखिए, लक्ष्मी पूजन के समय उबासी आए तो उसका अर्थ है कि भविष्य में आर्थिक संकट आएंगे। गणपति पूजन के समय उबासी आने का अर्थ है भविष्य में विघ्न का संकेत, यानी कि भविष्य में विघ्न आ सकते हैं। सरस्वती की पूजा में उबासी आने का अर्थ है बुद्धि भ्रष्ट हो जाना। हनुमान जी की पूजा में उपासी उबासी आने का अर्थ है भूत प्रेत की बाधा। शिव पूजन में उबासी आने का अर्थ है भविष्य में उलझन के संकेत हैं। और विष्णु पूजन में उबासी आने का अर्थ है पितृदोष की बाधा से आप पीड़ित हो सकते हैं। तो दोस्तों, आपने ये जाना कि एक उबासी कितने ज़्यादा विलक्षण देती है। ऐसे ही एपिसोड्स लेकर हम आपसे मिलते रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी स्पेशल सीरीज़ के अंतर्गत। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।